Hello friends Indian Advance Studies मे मैं आपका स्वागत है हर्याना ANM 2020 के आज मैं आपको बताओंगा हर्याना 2020 के बारे में सभी जानकारी जैसे इक्सका एक्शाम कभी होगा application form को से रेलीस होगा application form कैसे फीर करना होसका application form अपन काउन कोंसे detail करना है इसका एक्जाम कैसे देना है इसका काउंसलिंग स्लेबस सभी चीज मैं आपको बताऊंगा तो इस वीडियो को लास तक देखें तो सबसे पहले आपको गूगल पर जाना है गूगल पर सर्च करना है हरियाना एन्म 2021 और आगे लिखना आई एस पेपर आई एस पेपर एक ऐसा इसक्लूजव वेबसाइट है जहाँ पर आपको हरियाना एन्म से रिकरडिंग सभी नोटिफिशन टाइम टो टाइम मिलते रहे हैं जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा है आई एस पेपर डॉत नेट हरियाना एन्म उस पर क्लिक कर लेना है क्लिक करते हैं आप आई एस रिलीज वां मन्थ ऑफ ऑक्तूबर इसका अप्लिकेशन मन्थ ऑफ ऑक्तूबर में रिलीज वोगा उसे पहले आपको यह जो फॉर्म आया वो उसे फिल कर लेना आपका फुल नेम जो भी नाम रहेगा आपका नेम आपका इमेल आईडी कॉमठ का क쪽에 आपका का क只 से स्टेट operation जो भी इस्टेट से हैं आप जिसे नेयुकित सेरें यह यहां से रहें तो अपनए उसके बाद आप अपना सिटी स्लेक कर लिजेगा हम Daisy जो भी रहेगा आपका सिलक्स ऐसके बाद आपको अपना कौन से कोर्ष में इंटरेस्ट है आपको जैसे इंजिनिür इटमेंट। सब्सक्राव जिसके आपको इसको से लेक्ट कर लेना, उसके बाद आपका हईयर कॉलिफिकिक 뭔 का 10th complete 12th diploma graduation जो भी आपका हाई कॉलिफिक्सन उसे क्लिक कर लेना उसके बाद get free counseling पर क्लिक कर देना है जैसे आप क्लिक करेंगे तो thank you for your interest दिखाए उसके बाद आपको जैसे आप क्लिक करेंगे आपको हरियाना एम्स के रिगार्डिंग जो भी notification रहेगा आपको आपके जीमेल के थुरू या आपके मोबाइल नंबर के थुरू आपको प्रोवाइड होते रहेगा फ्री ओप कॉस्ट में जैसे इसका एप्लिकेशन फॉर्म इसे कॉन कंडेक्ट कर रहा है जैसे आपको यहाँ पर दिख रहा हरियाना एन एम्स 2021 नोटिफिक्शन अप्लिक्वेश् चेक्ट अप्लिकेशन डिटेल जैसे अक्तूबर में यह इसका एप्लिकेशन फॉर्म रिलीज हो जाएगा उसके बाद आप यहाँ पर जाके क्लिक करके एप्लिकेशन चेक कर सकते हैं यह एक्जाम के हाईलाइट्स जिसे आपको यहां पर हाईलेट्स दिये हुए कि इसका एक्जाम नेम क्या है तो हरियाना जी एनम फुल फॉर्म क्या है हरियाना एक्जिलरी इसका फुल फॉर्म दिया हरियाना एक्जिलरी नर्स एंड मिडवेफरी कोर्स एक्जाम टाइफ नर्सिंग का है एक्जाम लेवल स्टेट लेवल का है कॉर्सेस ओफर डिप्लोमा है कंड से नरस MID losing Pachkula इससे कंड़क कर रहा था इसका application mode online रहेगा online application आपको भरना पड़ए इसका application online mode रहेगा nichts आपको यहां पर दिया हुआ है help line number यहां पर आपको दिया हुआ है नमबर दिया हुआ है चेक कर सकते हैं यहां पर आपको important date दिया होगा exam date exam इसका first round of admission registration इसका online होगा online web petro October में start होगा meritless इसका October में आएगा choice filling इसका October में start होगा इस्ट्यूट्यूट्व चॉइस प्रोवेशनल आलोट्मेट इसका नॉवंबर में चालो होगा document verification इसका नॉवंबर में होगा second round admission vacance seat November में निकलेगी institute बैसे choice fillingはい time changing November में online allotment इसका vérif regionмотрите और डा यहां पर और भी the DIY जो 222 o a Noimmen में में कपारां इस्टार्ट होगा जैसे रस्चेशन इसका world province come out by מ׏ में में स्टार्टिटूटूड चुक मेरिट लीस नॉवंबर में start होगा last date of closing admission admission भी नॉवंबर में लाज तक खत्म हो जाएगा नॉवंबर में आपका application form कैसे fill करना है आपको application form online fill करना है आपको online इसके official website पर जाना पड़ेगा और से यहां पर दिया हुआ है बाइं कि आपको जाना पड़े और अल्लाइन फ़ंब के लिए वहां से जाकर आप अपना detail जैसे photographs आप अपना name प्रेंट्ड नेम और आपका qualification क्या है सारा detail वहां पर फिल करके आप application भर सकते हैं वहां पर application बनने के बाद अपको अप्लीकेशन नमबर अपना याद रखना है अप्लीकेशन फॉर्म 2021 यहां यहां पर भी वही आपको application fee कितना है वहां पर आपको application fee आपको application भरने के बाद ही बता चले कर कितना फ्याइब का यहां पर कोई बताय क्या है eligibility criteria क्या उसका age criteria आपका 17 साल से लेकर सब्सक्राइब और एपका सब्सक्राइब और और पॉर्ण हाइब संवस्राइब भी एटी… यहां से आप रिट कर लीज़ेगा हर्यानasu ना मेरिटिलिस का मेरिटलिस इसका होता एकज़ होता अप्लिकेशन से फिल कर देंगा आपका उसके बाद आपको मैरिटり साइजा अपलिकयसं नमबर के बार कि आप है counseling official authorized conduct counseling round of application surtout counseling का shortlist release होगा उसे चेक करना आपको आपका merit list आपको जो counseling होगा हो verified होगा उधर पर application वरने के बाद आपको counseling processor आप आप counseling के लिए official website पर जाका login कर सकते login करना पड़ेगा आपको उसके बाद आपको admission करना पड़ेगा उमेद आपको यह सारी बाते समझ में आगी रहेगी नहीं आ रहेगा मैं एक बार और रिट करता हूँ इस पेज की लिंक पर आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा इस पेज में आपको हरियाना एनम के अप्लिकेशन फॉर्म कब रिलीज होगा डेट इलिज विद्व पर मिल जाएंगे आप यहां से डेट चेक कर सकते हैं इस चीज को अच्छे से रीट कर करके आपको अच्छे सफीन बर लिमरे ना है यहां पर ने तो इसके बाद मैं आपको कैसे करना उसके वीडियो बना दूंगा तो आप उसे पर भी जाकर है के आप चेक्ट कर सकते हैं आपको फीर को में जाएगा आपके एज है क्रितिरिया जो Defils जब आपको यहां पर चेक्र manufacturers स Cul есть आपको अच्छारीट कर लेना है कांस्लिंग अगर वीडियो पसंद आए को तो लाइक कीछी हिस और में आप